Hello everyone, welcome to Exampur. स्वागत है आप सभी का एग्जामपुर में। हम हैं एग्जामपुर कलम से क्रांति। सभी को वेरी वेरी गुड मॉर्निंग। कैसे आप सभी? सेशन को ज्वाइन कर लीजिएगा। उम्मीद करती हूँ सभी बहुत अच्छे होंगे, बढ़िया होंगे, खुश होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। और बिल्कुल आप सभी सो के उठे होंगे एक सपना देख के वर्दी वाला, वो भी एयरफोर्स की वर्दी। तो सपनों में वर्दी सब पहन लेते हैं, लेकिन हकीकत में अगर पहननी है तो तैयार हो जाइए, उठ जाइए। और ये बिस्तर में पड़े पड़े क्लास देखने से सिलेक्शन नहीं हो पाएगा, वर्दी नहीं मिलेगी। आराम से बैठो, ठीक है, पेन पेपर लेके पूरी की पूरी प्लानिंग बताती हूँ कैसे आप जीके में फुल स्कोर कर सकते हो। और जीके के बिना एयरफोर्स वाई ग्रुप में आप सिलेक्शन भूल जाइए, क्या हो जाइए, बिल्कुल भूल जाइए। तो जल्दी से उठो और पेन पेपर लेके बैठो और जो क्लासेज आपकी शुरू होने वाली हैं, किस प्रकार से आपको तैयारी करनी है, कैसे आपको पढ़ना है, क्या पढ़ना है और क्या नहीं पढ़ना है, ये हम इस इवेंट में डिस्कस करेंगे। तो ये जो सेशन है आपका, आप देख भी सकते हो, एकदम आपको मोटिवेशन मिल रहा होगा प्रॉपर तरीके से। एयरफोर्स वाई ग्रुप एग्जामिनेशन के लिए है। तो एयरफोर्स वाई ग्रुप में बेसिकली इंग्लिश आती है आपकी, साथ में रागा आता है। तो इंग्लिश ट्वेंटी आपके क्वेश्चन, रागा आपका थर्टी मार्क्स का होता है, थर्टी क्वेश्चन आपके आते हैं। तो रागा में बेसिकली तीन सब्जेक्ट आपके होते हैं। अगर हम बात करें, रीजनिंग होता है, अरिथमेटिक मैथ्स आपकी आती है, जनरल अवेयरनेस। इन तीनों में से जो जनरल अवेयरनेस वाला पोर्शन है ये मैं ही आपको कराने वाली हूँ। जी हाँ, आपकी पूजा मैम ही आपको जनरल अवेयरनेस का पूरा का पूरा बताएंगे कि कैसे कैसे आपको पढ़ना है। चाहे एप्लीकेशन की बात करें, यूट्यूब पर बात करें, आप मेरे साथ ही जुड़ के तैयारी करोगे। तो जनरल अवेयरनेस के बारे में आइए चलिए चर्चा कर लेते हैं। लेकिन सबसे पहले आप सभी जानते हो ड्यूरेशन होता है फोर्टी फाइव मिनट्स और आपको पैंतालीस मिनट में ही पूरा पेपर निपटाना है, इंग्लिश भी, रीजनिंग भी, जनरल अवेयरनेस भी, साथ में मैथ भी। तो जीके आपको एक अच्छी खासी एस दे सकता है, वेटेज दे सकता है, आपके सिलेक्शन में मदद कर सकता है। कैसे? क्योंकि जीके में ना सीधी बात है, क्वेश्चन पढ़ा या तो आएगा या नहीं आएगा, ठीक है। उसमें आपको कैलकुलेशन नहीं करना या फिर आपको बहुत ज्यादा रूल्स याद नहीं करने हैं, या तो क्वेश्चन आता है नहीं आता, लेकिन क्वेश्चन फंसाने की गारंटी मेरी है। आप मुझसे पढ़िए, मेरे तरीके से पढ़िए, I assure you कि आपका जीके में एक भी क्वेश्चन, एक भी मार्क्स नहीं कटेगा, ठीक है। तो जीके का पूरा का पूरा सिलेबस आप देख लीजिएगा। इंग्लिश में लिखा है, हिंदी में तुम्हारी मैडम तुम्हें बता देंगे, सुनते जाइए। States and their capital and आपके यहाँ पर गवर्निंग बॉडीज, इसका मतलब क्या है देखिए, एक तो आपके राज्यों के बारे में आता है, राज्य की राजधानी आपसे पूछी जाती है, साथ में वहां पर सीएम कौन है, वहां पर गवर्नर कौन है, या फिर राज्य की कोई जैसे राष्ट्रीय पशु कौन सा है, राजकीय पशु कौन सा है, राजकीय पक्षी कौन सा है, राजकीय फूल कौन सा है, कितनी आपकी लोकसभा की सीटें हैं, राज्यसभा की, विधानसभा की।
ये जो क्वेश्चन है आपके राज्यों से पूछे जाते हैं, तो ये आपको कवर करना होता है जीके में। सुपरलेटिव आपके आते हैं, सुपरलेटिव का मतलब है सबसे बड़ा, सबसे ऊंचा, सबसे लंबा। ये सुपरलेटिव इंडिया के भी भारत, भारत में सबसे बड़ा बांध, दुनिया का सबसे बड़ा झरना, दुनिया का सबसे ऊंचा झरना, सबसे बड़ी नदी, भारत की सबसे बड़ी नदी, ये सब सुपरलेटिव में आपको पढ़ना होता है। यहां से भी आपके पेपर में क्वेश्चन पूछा जाता है। लेक्स इन इंडिया, यानी कि भारत में झीलों की बात अगर हम करें तो भारत में झीलों की अगर अपन बात करते हैं ना बच्चे, इसमें सारे के सारे लेक्स आपको कवर करने हैं। आपके किसी ना किसी शिफ्ट में आपको लेक से क्वेश्चन पक्का देखने को मिल जाएगा। इंपॉर्टेंट बाउंड्री लाइंस, जो आपकी सीमा रेखाएं हैं, जैसे बताइए रेडक्लिफ लाइन किन देशों के बीच में है, सत्रहवीं समांतर रेखा किन किन देशों के बीच में है, उनचासवीं समांतर रेखा किन देशों के बीच में है। ये बाउंड्री लाइंस आपको पढ़नी होती। साथ में भारत के पड़ोसी देश, पड़ोसी देशों के बारे में भी आपको थोड़ी सी जानकारी यहाँ पर प्राप्त करनी होती है। Cities on the bank of river, पिछली बार भी क्वेश्चन आए थे, बद्रीनाथ किस नदी के किनारे पर है, कांचीपुरम आ, किस नदी के तट पर है, ये क्वेश्चन पक्का आते हैं। तो नदियों के किनारे बसे शहर हमें पढ़ने हैं, नदियों पर बने हुए बांध, ये भी हम कवर करेंगे। डांस फॉर्म आपके आते हैं, नृत्य आपसे पूछे जाते हैं, कौन कौन से dance, folk dance, classical dance, दोनों ही आपके एग्जाम में आते हैं, ध्यान रखिए। इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन, अंतरराष्ट्रीय संगठन, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन कहाँ पर है, अंतरराष्ट्रीय मजदूर संघ कहाँ पर है, इस प्रकार से इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन से भी आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो ये भी हम पढ़ेंगे साथ में। राष्ट्रीय संस्थान कि भैया कपास अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है आपका, चीनी अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है, ये भी आप सब सारे के सारे भारत के भी आपको पढ़ने हैं। नीति आयोग कहाँ पर है, नीति आयोग के चेयरमैन कौन होते हैं, ये सब चीजें भी, ठीक है। तो इंडिया और वर्ल्ड दोनों पढ़ना है। नेशनल पार्क इन इंडिया पक्का आता पेपर में, राष्ट्रीय पार्क से, राष्ट्रीय उद्यान से एक क्वेश्चन कंफर्म है। नेशनल सिंबल ऑफ इंडिया भी आपके पेपर में आता है, राष्ट्र जो आपके राष्ट्रीय प्रतीक है, ध्वज कौन सा है आपका, ठीक है, सारे के सारे आपका राष्ट्रगान, राष्ट्रगीत से। न्यूक्लियर पावर प्लांट कैगा कहाँ पर है, रावत भाटा कहाँ पर, कुडनकुलम कहाँ पर, ये सब आते हैं। पैलेसेस इन इंडिया ये आ जाता है बेसिकली हिस्टोरिकल मॉन्यूमेंट में, जो ऐतिहासिक स्थल है वहां से प्रश्न आता है। भारत में प्रमुख बंदरगाह, बंदरगाह तुमने देखे नेवी में भी खूब क्वेश्चन आए, आपके पेपर में भी बंदरगाहों से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। जो महत्वपूर्ण क्रांति आपकी हुई है, जैसे हरित क्रांति, श्वेत क्रांति, ये पूरा। स्पेस सेंटर इंडिया, यानी कि आपको इसरो के बारे में पढ़ना है, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संस्थान के मिशन, स्पेस सेंटर, सारी चीजें। स्टेडियम कौन कौन से हैं आपके, मंदिर कौन कौन से हैं, tiger reserve wild life sanctuary कौन सी है, जितने भी आपके बैंक है भारत में इनके हेडक्वार्टर कहाँ पर है, वाटरफॉल हम पढ़ेंगे, बुक्स एंड ऑथर, पुस्तकें और लेखकों से भी एक क्वेश्चन पक्का आता है। साथ में first in India and world, Bharat और विश्व में प्रथम पक्का आता है। और एक आ जाती है आपकी सरकारी योजनाएं जो आपकी हाल फिलहाल में चर्चा में रहती है, आपसे पेपर में पूछी जाती है। नेशनल एंड इंटरनेशनल डेज जो आपके इंपॉर्टेंट डेज है वो आपको पढ़ने, दिवस जो होते हैं आपके, प्रसिद्ध आपकी गुफाएं, मंदिर, मस्जिद, ये सारी की सारी चीजें। स्पोर्ट पर्सनालिटीज इन इंडिया, देखिए स्पोर्ट्स का पूरा का पूरा एक सेक्शन होता है जो आपको पढ़ना है। खिलाड़ियों की संख्या, कप्स एंड ट्रॉफी, स्टेडियम, ठीक है भी, खेल परिसर, प्रसिद्ध खिलाड़ी, प्रसिद्ध प्रतियोगिताएं, अंतरराष्ट्रीय खेल और खेलों के संस्थान, ये सारे के सारे आपके चैप्टर्स आपको कवर करने होते हैं खेलों में। तो खेल का पूरा का पूरा एक बड़ा टॉपिक होता है। स्टेडियम भी आपके खेलों में कवर हो जाएंगे। अवार्ड्स आपको पढ़ने हैं, पुरस्कार, पुरस्कार की भी पूरी की पूरी कैटेगरी आपको पढ़नी है कि कौन सा पुरस्कार, साहित्य पुरस्कार, खेल पुरस्कार, ठीक है भी, मिलिट्री अवार्ड्स, तो सारे के सारे अवार्ड्स आपको पढ़ने हैं बहुत अच्छे से। मिलिट्री एक्सरसाइज आपके पेपर में आती है, ठीक है भी। साथ में आपको यहाँ पर ये यूनाइटेड नेशन सब मैंने बता दिया। आगे आ जाता है आपका memorial places of famous Indian leaders, ठीक है, जैसे समाधि स्थल आपसे पूछ लेगा, या फिर शाहजहां ने कोई मॉन्यूमेंट बनवाया, अकबर ने बनवाया, ये सब आपसे पूछेगा। एयरलाइंस इन द वर्ल्ड आपकी, ठीक है भी, कौन कौन सी एयरलाइंस आ जाती हैं आपकी। Nick name of the famous personality, very very important है, ये पूछा जाता है, ठीक है भाई। जैसे मिल्खा सिंह जी का क्या नाम है, पीटी उषा जी को आप किस नाम से जानते हैं, ये सब। सोब्रिक्वेट आते ही जैसे चूड़ियों का शहर किसे कहा जाता है, नदियों का, सॉरी झीलों का शहर कौन सा है, इस प्रकार के जो आपके साइंस सिटी ऑफ इंडिया कौन सी है, ये सब ये मैंने बता दिया। वर्ल्ड हेरिटेज साइट ये आपके करंट अफेयर में आ जाता है। अपॉइंटमेंट्स आपकी नियुक्ति वगैरह हो गई, ये सब आपसे पेपर में पूछा जाता है। तो आप सभी बताओ। इसके अलावा अगर हम बात करें हिस्ट्री, हिस्ट्री में आपको बेसिक क्वेश्चन पढ़ने होते हैं बहुत ही इजी। गांधी जी के बारे में पढ़ लो थोड़ा सा, जैन धर्म, बौद्ध धर्म, आपका काम चल जाएगा। पॉलिटी में आपको सारे आर्टिकल्स पढ़ने होते हैं और संविधान के निर्माण से संबंधित थोड़ी जानकारी, और एक आपको संसद के बारे में जानकारी होनी चाहिए कि लोकसभा राज्यसभा के बारे में। साथ में यहाँ पर आपको कंप्यूटर का एक फुल फॉर्म से क्वेश्चन आ जाता है, तो कंप्यूटर की फुल फॉर्म्स भी आपको पढ़नी है, कवर करनी बहुत अच्छे से, ठीक है। तो ये आपका सिलेबस है जो कि आपको एयरफोर्स के लिए पढ़ना है। देखिए वर्दी अगर आपको चाहिए तो कम से कम ये चीजें आपको पढ़नी ही पड़ेंगी, ये चीजें कम से कम आपको तैयार करनी है। तो ये पूरा का पूरा सिलेबस एक सिस्टमेटिक वे में करंट अफेयर के साथ आपको आपके गगन शक्ति प्रैक्टिस बैच में प्रैक्टिस के साथ भी कराया जाएगा।
ठीक है, तो आप सभी ये पूरा का पूरा सिलेबस टॉपिक वाइज प्रैक्टिस इस गगन शक्ति बैच में कर सकते हैं। तो Gagan Shakti batch Exampur official application पे अवेलेबल है। आपको एप्लीकेशन डाउनलोड करना है, डाउनलोड करके आप लोग लॉगिन वगैरह करके इस बैच से जुड़ सकते हैं। जो हमारे प्रहार बैच के बच्चे उनके लिए फ्री है, गरुड़ बैच के बच्चों के लिए ऑफर है। आप इस बैच को कम कीमत पर प्राप्त कर सकते हैं, हेल्पलाइन पे कॉल कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं जानकारी के लिए। ठीक है, ये प्रैक्टिस बैच आपको मिल जाएगा। पांच अगस्त से इसमें क्लासेज आपकी शुरू हो जाएंगी। अभी अगर आप ज्वाइन करते हो इस बैच को तो ये आपको मात्र तीन सौ निन्यानवे में प्राप्त हो जाएगा। थ्री नाइन नाइन में आपको ये बैच जो है बच्चे आपका मिल जाएगा, जिसमें आपको एयरफोर्स वाई ग्रुप का फुल सिलेबस बहुत ही बेहतरीन तरीके से कवर कराया जाएगा। तो आप सभी बच्चे बिना देरी किए इस बैच के साथ में जुड़ जाइएगा। बहुत ही अच्छे से आपको फुल सिलेबस कवरेज, एक एक क्वेश्चन एग्जाम रेलेवेंट आपको देखने को मिलेगा। ठीक है, तो आप सभी जरूर जुड़िएगा। जो गरुड़ बैच वाले बच्चे हैं उनको सिर्फ दो सौ निन्यानवे में ये बैच आपका मिल जाएगा और प्रहार बैच के बच्चों के लिए फ्री है, आप लोग फ्री प्राप्त कर सकते हैं। देखो डेली आपको इसमें क्लास मिलेगी, पूरा सिलेबस रिवीजन होगा, एक्स्ट्रा क्वेश्चन की पीडीएफ मिलेगी प्रैक्टिस के लिए और पांच ऑनलाइन मॉक टेस्ट भी आपको इसमें मिलेंगे। आपको पांच ऑनलाइन मॉक टेस्ट भी दिए जा रहे हैं कि आप अच्छे से अपनी एक्यूरेसी वगैरह चेक कर लें। तो आप सभी जरूर जुड़िए, बहुत ही अच्छा बैच है, शानदार चीज है। फिर भी अगर कोई डाउट है तो ऑफलाइन कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा, मैं पक्का आपके सवालों का जवाब देने की कोशिश करूंगी, कोई भी अगर आपको क्वेरी है। बाकी मिलते हैं आपसे दस बजे वाली क्लास में, जो कि जीके जीएस की आपकी क्लास आने वाली है। थैंक यू सो मच। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।